Aaj ki is video mein hum baat karne wale hain hazrat Ali ne Farmaya roj subah do farishte ghar pe kyon aate hain aur wo aakar kya karte hain, aur saath hi saath hum aapko batane wale hain ek aisa waqia jis waqie mein dulhan ka intiqal ho gaya tha, yaani apni shaadi wale din hi dulhan jo sasural mein jaani thi wo qabr mein pahunch gayi. Aur hum aapko batayenge un 15 gharon ke baare mein jin gharon mein garibi hi garibi aati hai, tangdasti hi tangdasti aati hai, aur ye 15 kaam jin gharon mein hote hain wahan hamesha pareshaniyaan hi rahengi. To pyare doston, sab kuch batane wale hain, bas aap is video ko aakhir tak zarur dekhen. Aur video shuru karne se pehle aap is video ko ek like zarur karein aur zyada se zyada share karein. To chaliye doston, video shuru karte hain. Hazrat Ali ki khidmat mein ek shakhs aakar kehne laga, ya Ali, deen ke aagaaz mein sabse pehle kya hota hai? To hazrat Ali ne Farmaya, ae shakhs, deen ka aagaaz do farishton se hota hai. Ek farishta ghar ghar jaakar dua karta hai to doosra ghar ghar jaakar iltija karta hai. To wo shakhs kehne laga, Ali, kis baat ke liye farishta dua karta hai aur kis baat ke liye iltija? To hazrat Ali ne Farmaya, maine Allah ke Rasool sallallahu taala alaihi wasallam se suna hai ki subah se pehle do farishte zameen par aate hain aur ghar ghar jaakar dekhte hain jis ghar mein koi aisa banda hota hai jo Allah ki makhluq par kharch karta hai aur apne aziz wa aqarib par kharch karta hai, apne ghar walon ki zaruraton ko apna farz samajhta hai, to ek farishta Allah ke darbar mein dua karta hai ki ae Allah, iske haath ko kabhi tang mat karna, iski ne'maton ko badhate rehna, taaki ye aise hi apne aziz व अकारिब और घर वालों पर खर्च कर सके। और दूसरा फरिश्ता ढूंढता है कि कहीं कोई ऐसा घर तो नहीं जिस घर में कोई शख्स है जो अपने घर वालों पर, अजीज व अकारिब पर माल खर्च नहीं करता और उसे वो छुपा कर रखता है, यानी कि अल्लाह की मखलूक पर फर्ज नहीं करता। और याद रखना, जब वो किसी ऐसे इंसान को देखता है जो अपने माल को इकट्ठा करके इंसानों से छुपा कर रखता है, तो दूसरा फरिश्ता अल्लाह के दरबार में फरियाद करता है कि ऐ अल्लाह, इस बंदे से इस दौलत का सख्त हिसाब लेना और इस बंदे को दुनियावी दौलत से महरूम कर देना, क्योंकि ये अपनी दौलत तेरे बंदों पर खर्च नहीं करता, अपने घर वालों और अपने अजीज पर व अकारिब पर अपने माल को खर्च नहीं करता, उन्हें महरूम रखता है इस चीज से। और यूं अजीज व अकारिब पर खर्च करने वाला दुनिया में फरावनी और आखिर में अजर पाता है। और जो दुनिया में अपने अजीज व अकारिब पर खर्च नहीं करता तो वो दुनिया में रुसवाई और आखिरात में सख्त अजाब देखता है। तो प्यारे दोस्तों, अब हम आपको ये वाकया सुनाते हैं जिस वाकये में दुल्हन का इंतकाल हो गया था, यानी अपनी शादी वाले दिन ही दुल्हन कब्र में पहुंच गई थी। दोस्तों, ये वाकया सऊदी अरब का है और एक लड़की की शादी तय हो गई थी। उसकी शादी की तैयारियां चल रही थी, दुल्हन को सजाया जा रहा था और इतनी ही देर में मस्जिद में अजान हुई और उसके बाद नमाज के बाद से ही लड़की के मेकअप की तैयारियां चलने लगी। उसको एक अच्छा सा लिबास पहना दिया गया और दुल्हन का सारा मेकअप किया गया और इतनी ही देर में ईशा की अजान हो गई।
जैसे ही उस लड़की के कानों में अजान की आवाज आई तो उसने सोचा कि नमाज पढ़ लूं, और वो वहां से उठी और वुजू के लिए जाने लगी। जैसे ही वो वुजू करने चली तो उसकी मां ने देखा और पूछा, बेटी कहाँ जा रही हो? तो उस दुल्हन ने जवाब दिया, अम्मी मैं वुजू करने जा रही हूं, अजान हो चुकी है और नमाज का वक्त हो रहा है। लड़की की मां ने कहा कि तुम पागल तो नहीं हो गई हो, नीचे सारे मेहमान बैठे हैं, तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, अब तुम वुजू करोगी, तुम्हारा मेकअप खराब हो जाएगा और फिर तुम अच्छी नहीं दिखोगी, सब लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचेंगे। उस दुल्हन ने कहा, मम्मी लोग क्या सोचेंगे मुझे नहीं पता, मुझे तो अपने रब को राजी करना है। और इतना कहकर वो लड़की वुजू के लिए चली गई और उसने वुजू किया और नमाज के लिए जाने लगी। अब वुजू करने से उसका सारा मेकअप उतर चुका था, लेकिन लड़की को इस बात की कोई भी फिक्र नहीं थी, उसे तो डर था सिर्फ अपने रब का। लड़की नमाज पढ़ने के लिए खड़ी हो गई और नमाज अदा करने के लिए जैसे ही उसने आखिरी सजदा किया तो वो उठ ना सकी और सजदे में ही उस लड़की का इंतकाल हो गया। और जब काफी देर बाद भी दुल्हन नीचे नहीं पहुंची तो माँ बाप को फिक्र हुई और कमरे में देखा तो दुल्हन सजदे में थी। और काफी देर के बाद भी जब वो सजदे से नहीं उठी तो माँ करीब जाकर उसे हिलाने लगी और जैसे ही देखा तो पता चला कि लड़की का इंतकाल हो गया था और वो माँ फूट फूट कर रोने लगी। प्यारे दोस्तों, ये जो प्यारा सा मैसेज है ये उन लड़के और लड़कियों के लिए है जो दुनिया में खूबसूरत बनने के लिए अपने रब को भूल जाते हैं। किसी ने क्या खूब कहा है कि इस्लाम की शहजादियों को खूबसूरत बनने के लिए किसी क्रीम या पाउडर की जरूरत नहीं है, पांच वक्त के वुजू का पानी ही काफी है उनकी खूबसूरती के लिए। तो प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं पंद्रह घरों में गरीबी ही गरीबी आती है, तंगदस्ती ही तंगदस्ती आती है और परेशानी आती है। दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि आप कमाई तो बहुत कर रहे हैं फिर भी पैसा रुका हुआ है, पैसे में कोई बरकत नहीं है, आपकी गरीबी दूर नहीं होती है, तो इसीलिए अगर आप इन गलतियों में से भी एक गलती करते हो तो फौरन उनको अपने से दूर करो और इंशाअल्लाह गरीबी आपके घर से हमेशा दूर रहेगी। तो इसीलिए घर में गरीबी आने के पंद्रह निशानियां कुछ इस तरह से हैं। नंबर एक है लेटते वक्त एक टांग को दूसरी टांग पर रखना। नंबर दो, टूटे हुए बर्तन इस्तेमाल करना। नंबर तीन, बोतल को मुंह या पानी के मटके को मुंह लगाकर पीना। नंबर चार, पेड़ के नीचे पेशाब करना। नंबर पांच, टूटी हुई कंघी से बाल बनाना। नंबर छह, घर में कूड़ा करकट जमा करके रखना। नंबर सात, दांतों से नाखून को काटना। नंबर आठ, फज्र की नमाज नहीं पढ़ना। और प्यारे दोस्तों, सबसे ज्यादा गरीबी फज्र की नमाज नहीं पढ़ने से आती है। अगर आप फज्र की नमाज नहीं पढ़ते हैं तो उस घर में गरीबी का आना तय है। नंबर नौ, झूठी कसम खाना। नंबर दस, उल्टे लेटकर सोना। नंबर ग्यारह, मेहमान के आने पर नाराज होना। नंबर बारह, औरत का खड़े खड़े बालों को संवारना।
नंबर तेरह, गुस्ल खाने में पेशाब करना। नंबर चौदह, घर में बड़े लोगों को नीचे बिठाकर खुद ऊपर बैठना। और नंबर पंद्रह, उल्टे हाथ से खाना पीना करना। तो प्यारे दोस्तों, ये थे वो पंद्रह काम जिनको करने से घर में गरीबी बनी रहती है और उस घर में गरीबी का आना तय होता है। और आप अगर इन चीजों से बच गए हैं तो इंशाअल्लाह आपके घर में भी बरकत होगी। और प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप हर बार की तरह इस बार भी लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।